सफर में सिर्फ रस्ता काटते हैं हम सफर में सिर्फ रस्ता काटते हैं वो अगर हो साथ रफता काटते और कॉल ही मेरा है चलिए काट दीजे कॉल ही मेरा है चलिए काट दीजे आप तो वैसे भी सबका काटते हैं आप तो वैसे भी सबका काटते हैं अब एक गजल से मतलौर कुछ सेर देगे कि तुझे बस दूर से देखा करू मैं तुझे बस दूर से देखा करू मैं, या तुझे को छू के दिल हलका करू मैं, बताओ चाए में चीनी सही है, या इसको चूम कर मीठा करू मैं, बहुत सुक्रिया, बताओ चाए में चीनी सही है, या इसको चूम कर मीठा करू मैं, अगर रोने से कोई लौट आए, तो फिर तो रात दिन रोया करू मैं, यकी आया, यकी आया मेरी चाहत पे या फिर, अभी कुछ और दिन पीछा करू मैं, बहुत सुक्रिया, और जिर देखिए कि महबबत मिल रही है गर, तो इसका सुक्रिया आदा करो, महबबत मिल रही है गर, तो इसका सुक्रिया आदा करो, मेरे होटों पे अपने होट तुम रखते हो इसका सुक्रिया, मेरे होटो पर अपने होट तुम रखते हो इसका सुक्रिया मुझे अच्छा लगेगा तुम मेरे कांथे पर सर रखा करो और कुछ सेर देखें कि मेरे जिंदगी से रूबुरु कराने में सेर हैं कि जो हाल करके रखा है मैंने जिंदगी का जो हाल करके रखा है मैंने जिन्दगी का मेरी जगा हो कोई तो सोचे खुद खुशी का ना नोकरी हो मन की ना घर पे चैन आए कोई तो हो जो समझे ये दुख भी आदमी का दुसीर था कि इंजीनियर है लड़का कहकर छुपा दिया है मेरा और मेरे घरवालों नहीं आए बिशाइरी का और उस बेवफा की बातों पे तुम भी आ गए ना उस बेवफा की बातों पे तुम भी आ गए ना बनता तो वो है सबका पर है नहीं किसी का और कुछ तरह देखे रोमेंटिक्स हैं कि दात के कुछ निशाँ हो गर्दन में दात के कुछ निशाँ हो गर्दन में दाग जायज है ऐसे जीवन में और जिन्दगी क्यों नहीं वैसी जैसी जिन्दगी क्यों नहीं वैसी जैसी यार चाही थी हमने बच्चपन में जिन्दगी क्यों नहीं वैसी जैसी यार चाही थी हमने बच्चपन में और शेर बतोरे खास देखिए कि उसने जल्दी मेरा कुर्टा पहना समझ जएगा कि उसने जल्दी मेरा कुर्टा पहना हमने साड़ी पहन ली उलजन में उसने जल्दी मेरा कुर्ता पहना हमने साड़ी पहन ली उलजन में और बहुत सरी लड़कियां बैठी हैं तो सेरे सुना देता हूँ कि आपकी नजरों से निकले तीर कुछ घाती भी है आपकी नजरों से निकले तीर कुछ घाती भी है उस पे ये आलम की लड़कों की खुली चाती भी है और शायरी करने लगे के काम कुछ भी था नहीं और फिर सुनने को सुन्दर लड़कियां आती भी है और कुछ सेर संजीता देख लीजिए कि तेरे जाने के बाद क्या होगा तेरे जाने के बाद क्या होगा बावला बाल नोचता होगा तेरे जाने के बाद क्या होगा बावला बाल नोचता होगा तुम जिसे मिल गई हो किसमत से तुम जिसे मिल गई हो किसमत से वो तेरे पाउं चूमता होगा तुम जिसे मिल गई हो किसमत से वो तेरे पाउं चूमता होगा और शेर देखिए कि उसने देखी है एक परी घर में उसने देखी है एक परी घर में मैंने बोला कि आईना होगा उसने देखी है एक परीघर में, मैंने बोला कि आइना होगा और यह सेर देखी है कि हम सब हैं यूपी कि और अपने लहजे का अपने अंदाच का एक तो पैदल है एक रोज खरीदेंगे कार भी, हम वो नहीं जो हैस करें खेद बेच कर. और आखरी गजल उसका मतलव से देखिये कि एक सब्दाए का साथ, साथ का मतलव था खुश, खुशी. कि इस तरह रखता हूँ खुद को साथ करके, जैसे बंजर रखा हुआ बात करके, और पहले अपनी आदतें डाली कहा फिर, जा रही हूँ मैं तुम्हें बर्बात करके, मस अले इतने थे जीवन में हमारे, रो न पाए हम किसी को याद करके, और है यकी अपने परिंदे पर अगर तो, क्यों ना इसको देख लो आजाद करके, और सेर है कि जीतना पड़ता है अपना हक यहाँ पर, जीतना पड़ता है अपना हक यहाँ पर, कुछ नहीं मिलता मिया फरियाद करके, मकता सेर का है कि खुद को रखता था मैं खुद मश्रूफ राना, रोज लाता गम नए इजाद करके, बहुत सुक्रिया